Hello my friends, welcome to comics my life channel. और आज हम शुरू करने जा रहे हैं नागराज की एक शानदार कॉमिक्स जिसका नाम है काल चक्र। तो आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी औसम कॉमिक्स के लिए, ताकि हम और ऐसी कॉमिक्स लाते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं काल चक्र नागराज। ये देख सकते हैं कवर पृष्ठ। काल से जीता ना जीता कोई, बड़े बड़े सुरमाओं को पटकनी दे चुका है समय। नागराज को भी हमेशा के लिए बन जाना होगा राज, जब घूमेगा काल चक्र। ये तुमको ब्रह्मांड के अमर संरक्षकों की सलाह है नागराज। एक बार इंसानों की ज़िंदगी में अपनी शक्तियों का दखल देना बंद कर दो, फिर देखो क्या होता है। पर तुम शा, ऐसा शायद ही कर पाओ, क्योंकि किसी पर जुल्म होते देखकर तुम अपने आप को नाग शक्तियों का प्रयोग करने से रोक नहीं सकते। ठीक है, मैं अपने आप को सम्मोहन आदेश देता हूँ कि मैं एक सप्ताह तक मैं चाहूँ तो भी नाग शक्तियों का प्रयोग नहीं कर पाऊँगा। शाम का वक्त बेशुमार लोगों के लिए भारतीय न्यूज़ चैनल पर आने वाले समाचारों का वक्त बन गया था, क्योंकि शाम सात बजे आने वाला प्रोग्राम था भारती इन्वेस्टिगेट्स। आप कश्मीर में पैदाइश से रहते आए हैं बाबा मुर्शीद मट्टू। इस दौरान आतंकवाद के आपने कई रूप देखे हैं। कौन सा रूप असली लगा आपको? इनके सारे रूप झूठे हैं। पहले हम इनको आज़ादी का सिपाही मानते थे, इनको पनाह देकर अपने घरों में रखते थे, लेकिन अब तो ये हम पर ही जुल्म उठाते हैं, हमारे लड़कों से जबरन गोलियां चलवाते हैं। अब तो हम हम इनसे निजात चाहते हैं। ये हमारे लिए नहीं बल्कि अपने उन आकाओं के लिए लड़ रहे हैं जो कश्मीर को पड़ोसी देश के हाथों बेच डालना चाहते हैं। कर तड़ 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 तड़। खुदा कसम, इस अकेली लड़की ने बकबक करके वह कर दिखाया है जो हिंदुस्तानी सरकार नहीं कर सकी। इसके प्रोग्रामों ने आम कश्मीरी को हमसे दूर कर दिया है। वे हमारी असली योजना का समझ गए हैं, लेकिन कश्मीर भोले भोले वाले हैं लोग, उनको हम फिर से जाल में फंसा सकते हैं, बशर्ते ये लड़की हमारे रास्ते से हट जाए। हमने इसको चिट्ठी भेजी थी पर इसने उस पर ध्यान नहीं दिया। अब हम शहीदी दस्ता भेजेंगे इसको शहीद करने के लिए। अगले दिन राजनगर में, भारती जी मुझे आपकी फ़िक्र हो रही है। आपने लामे कयामत की धमकी भरी चिट्ठी को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया है। वे बहुत ख़तरनाक लोग हैं, आपको सतर्क रहना चाहिए। आप मेरी इतनी क्यों फ़िक्र क्यों कर रहे हैं पहलेजा जी? क्योंकि मैं भारतीय कम्युनिकेशन में 49% का पार्टनर हूँ। आपको नुकसान पहुँचेगा तो मुझे भले ही व्यक्तिगत दुख हो, लेकिन कंपनी आर्थिक दुख के सागर में डूब जाएगी। आप ही तो कंपनी को चला रही हैं। इतना बड़ा नुकसान ना तो मैं बर्दाश्त कर पाऊँगा, ना ही हमारी शेयर धारक जनता। ओ तो बात पैसे की है। वैसे अगर मुझे कुछ हो जाए पहलेजा जी तो मैंने अपनी वसीयत बना कर रखी है। ओहो भारती झुकी है मैडम, बड़ा बदतमीज़ है आपका नौकर भारती जी। अरे धक्का देकर फूट लिया। ओहो गोलियां तड़ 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 तड़। फियादीन के दस्ते की गोलियां हैं ये भारती की भारती। बहुत बकबक कर लिया तूने, अब हमारे और तेरे बीच में सिर्फ तेरी मौत है। गोलियां निश्चित तौर से भारती और पहलेजा के शरीर को चीर चीर डालती। बचाओ तड़ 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 तड़। अगर वे उन तक पहुंच पाती तो।
मौत इनकी नहीं, तुम लोगों की आएगी, अगर तुम लोगों ने तीन सेकंड के अंदर हथियार नहीं डाले। नागराज, तड़ाक। हाँ, आतंकवाद और आतंकवादियों का दुश्मन नागराज। हम फियादीन दस्ते के सिपाही हैं, जान देने से नहीं डरते। हम जान तभी देते हैं जब दर्जनों जानें ले लेते हैं। ओ हथगोला, भारती, पहले तुम दोनों अंदर जाओ तुरंत। देखा भारती, मैंने कहता था कि आतंकवादियों से पंगा लेना खतरनाक हो सकता है। खतरा तो हर जगह है पहले जी, इससे डर कर कोई काम करना तो बंद नहीं कर सकता। देखिए, लिफ्ट में चढ़ने में खतरा है, लेकिन फिर भी आप रोज़ लिफ्ट में ही ऊपर जाते हैं ना। आज नहीं जाऊंगा, आज का दिन मुझे ठीक नहीं लग रहा, लेकिन मेरा ऊपर अपने ऑफिस में जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऑफिस में ही फेसलेस की वेट ड्रेस रखी हुई है, जिसे पहनकर मैं खुद इन आतंकवादियों को सबक सिखाना चाहती हूँ। फिलहाल तो नागराज सबक सिखाने की कोशिश कर रहा था। इनके भारे हथियारों से मुझे नुकसान पहुंच सकता है, लेकिन अगर मैं बचता हूँ तो दूसरे लोगों को नुकसान पहुंचता है। बचने की नहीं, हमले की कोशिश करनी होगी। हम तेरी शक्तियों को जानते हैं नागराज, फुंकार से बचने के लिए हमारी नाक में फिल्टर लगा है। तू हमें जान से नहीं मारेगा क्योंकि हम इंसान हैं, लेकिन हमारे शक्तिशाली विस्फोटक तेरे तो क्या इस पूरी बिल्डिंग के टुकड़े टुकड़े कर सकते हैं। मामूली हथियारों के दम पर इतनी शेखी भगाना ठीक नहीं है। मामूली हथियार कहता है इनको, इस गन से एंटी टैंक ग्रेनेड छोड़े जाते हैं जो टैंक तक के पुर्जे पुर्जे कर देते हैं। तेरा बदन तो टैंक से सैकड़ों गुना मुलायम है, ले देख अपनी मौत का धमाका। तुम्हारी बंदूकें तो ठंडा पानी छोड़ती हैं। पानी? गन से पानी निकल रहा है? ये तो पानी वाली गन बन गई, पर कैसे? अरे तेरे कपड़ों को क्या हो गया? तेरी लंबाई को क्या हुआ? हाँ, हम दोनों बच्चे बन गए हैं, दाढ़ी वाले बच्चे। हमारी गनें खिलौना बन गई हैं। ये जादू है जादू। भाग जमीले। नहीं भाग सकते, हमारी दाढ़ियों ने हमें खूंटे से भैंसे की तरह बांध दिया है। नागराज के तीव्र सम्मोहन का काल कमाल था ये। हाँ, हमें जाने दो नागराज, बड़े बड़ी बेइज्जती हो जाएगी हमारी। मैं अपने गुट का एरिया कमांडर हूँ और मैं तो जनरल हूँ। हमको पहले जैसा बना दो नागराज। पहले जा भी चकित था, ये क्या हो रहा है? दोनों आतंकवादी बंदूकें फेंक कर नागराज के सामने चुपचाप क्यों खड़े हैं? नागराज के सामने पड़कर बड़े बड़े अपराधियों के हाथ पैर ढीले हो जाते हैं, फिर ये मामूली आतंकवादी है। पहलेजा और दरबान देख रहे थे जो सच्चाई थी, और आतंकवादी जो देख रहे थे वह सम्मोहन द्वारा पैदा किया गया भ्रम था। फू, फिलहाल तुम दोनों थोड़ी देर के लिए सो जाओ, जब जेल में जाओगे तो फिर से पहले जैसे हो जाओगे। बोलता बोलता नागराज एकाएक चुप हो गया। उसके कानों में एक आवाज़ आ टकराई थी, बचाओ नागराज। ये तो भारती की आवाज़ है। अगर आतंकवादी बाहर हैं तो अंदर कौन सा खतरा हो सकता है? खतरा वही था जिसका भारती ने पहले से अभी अभी जिक्र किया था। लिफ्ट तेजी से नीचे गिर रही थी, उसको थामने वाले तार शायद टूट गए थे। आवाज़ लिफ्ट की शाफ्ट से आ रही है और आवाज़ का स्रोत तेजी से नीचे आता जा रहा है, यानी भारती इस लिफ्ट के साथ नीचे गिर रही है। नागराज, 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 नागराज। शाफ्ट के बंद दरवाजे खुले, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। ओहो, लिफ्ट एकदम से नीचे आ चुकी है। नागरस्सी को इस्तेमाल करने तक का समय नहीं है।
नागराज की शारीरिक शक्ति का ये खतरनाक इम्तिहान था। तेज गति से गिरते हैं कारण वजनी लिफ्ट का वज़न कई गुना बढ़ गया था, लेकिन नागराज इस परीक्षा में फेल नहीं हुआ। आ भारती, अब तुम दरवाजे से बाहर निकल आओ। लिफ्ट बीच में अटकी है नागराज, तुम लिफ्ट को नीचे रखो, अभी मैं बाहर जाने लायक रास्ता बन पाएगा। लेकिन लिफ्ट नीचे रख पाने से पहले ही लिफ्ट ऊपर की तरफ़ दौड़ पड़ी। ओह, किसी की साजिश लगती है ये। भारती को ऊपर से टकराकर मारने की कोशिश की जा रही है। नागराज दीवार पर दौड़ पड़ा, लेकिन लिफ्ट और नागराज की इस दौड़ में जीत नागराज की हुई। मैं लिफ्ट से ऊपर आ चुका हूँ, अब मैं लिफ्ट को ऊपर से टकराने नहीं दूँगा। लेकिन नागराज के देखते देखते लिफ्ट के तार टूटते चले गए। भारती! और लिफ्ट गहराइयों में गोता लगा गई। नागरस्सी ने गिरती, परंतु इस बार नागराज सतर्क था। नागरस्सी ने गिरती लिफ्ट को थाम लिया। अब लिफ्ट मेरे कंट्रोल में है, अब भारती सुरक्षित है। भारती को मरना ही होगा। कौन बोला? आ अरे ये क्या हो रहा है? लिफ्ट के टूटे तार अपने आप आपस में जुड़ जुड़ कर एक रूप धारण कर रहे हैं। हाँ नागराज, ये तार ही मेरा शरीर है, केवलवान कह सकता है मुझे, क्योंकि मेरा बलवान शरीर केबलों का बना हुआ है। इतना तो मेरे कंप्यूटर सिस्टम ने एनालाइज कर लिया है कि तुझे मारे बगैर भारती को मारना मुश्किल है, से ज़्यादा और असंभव से कम है। इसलिए समय बचाने के लिए पहले मैं तुझको मारूँगा और फिर भारती को। मशीनी दुश्मन है केवल बान, इस पर मेरी विषैली शक्तियाँ काम नहीं करेंगी, सिर्फ़ शारीरिक बल और धसक सर्पों का ही सहारा है। पहला वार नागराज नहीं किया, धसक सर्पों ने इसके धमाके इसके जुड़े हुए तारों को बिखेर देंगे और इसका शरीर नष्ट हो जाएगा। नागराज ने जो सोचा था नतीजा उससे उल्टा ही हुआ। तू मेरी मदद क्यों कर रहा है नागराज? तेरे विस्फोटक सांप तो मेरे तारों को गलाकर आपस में जोड़ रहे हैं और मुझे और मज़बूत बना रहे हैं। शायद तुझको मरने की जल्दी है। भाले की तरह तारों के सिरे नागराज के शरीर में धंसते चले गए, लेकिन नागराज पर भला ऐसे वारों का कहाँ असर होना था। मुझे मरने की नहीं, तुझे तोड़ने की जल्दी है। वैसे कहते हुए अजीब तो ज़रूर लग रहा है, लेकिन फिर भी अगर तू बता दे कि तुझे भारती को मारने के लिए किसने भेजा है, तो शायद मैं तेरे तार अलग अलग ना करूँ। मैं तो तेरी बात पर हंस भी नहीं सकता, यंत्र हूँ ना, इसलिए। वैसे मेरी मेमोरी में मुझे भेजने वाले का डाटा नहीं है। मुझे बस ये पता है कि इस लिफ्ट के असली तार को हटाकर मुझे इस लिफ्ट को लटका दिया गया था, जैसे अब मैं तुझको लटकाऊंगा। आह, इन तारों से तीव्र चुंबकीय क्षेत्र पैदा हो रहा है जो मेरे दिमाग पर असर डाल रहा है। मैं इच्छाधारी कणों में बदल नहीं पा रहा हूँ। अब शारीरिक शक्ति का प्रयोग करके इसको तोड़ना होगा। नागराज का वह घूसा पड़ने से ऐसी गूंज पैदा हुई जिससे आसपास की इमारतों के कई शीशे चटक गए। केवल वन का शरीर भी बुरी तरह से थरथरा गया। धन कि उसके लिए नागराज को थामना संभव ही नहीं रहा। थरथराने से इसके तार अलग अलग हो रहे हैं। यही मौका है इस पर तगड़े वार करके इसके अंदर के सर्किटों को बेकार करने का। खरन कमज़ोर पड़ रहे केवलवान ने अपनी योजना बदल दी। थम ओ इसका एक तार लिफ्ट के शाफ्ट के अंदर जा रहा है। यह ज़रूर लिफ्ट को थामने वाली सरपरस्ती को तोड़ना चाहता है। भारती अभी भी लिफ्ट में ही फंसी होगी। मुझे भारती को लिफ्ट से बाहर निकालना होगा। सरपरस्ती टूटने से पहले ही नागराज लिफ्ट के नीचे पहुँच चुका था और उसका बाजू लिफ्ट को थाम चुका था। घबराना मत भारती, मैं इस लिफ्ट को थामे हूँ। अब धीरे धीरे लिफ्ट से सबसे पास के फ्लोर में लाऊँगा। तुम दरवाज़ा खोलकर बाहर निकलने की कोशिश करो। ओके नागराज, बस दरवाज़ा सामने है और मैं इसको खोल भी चुकी हूँ। कुछ ही पलों में भारती लिफ्ट से बाहर निकल चुकी थी। मैं बाहर निकल चुकी हूँ नागराज, अब मैं लिफ्ट को छोड़ सकता हूँ। केवल वान का केबल अभी तक सरपरस्ती को तोड़ नहीं पाया है। मेरे छोड़ने से भी लिफ्ट ना तो गिरेगी और ना ही इसको नुकसान पहुँचेगा। आहा, केबल सरपरस्ती को छोड़कर मुझे कस रहा है। यानी केवल वान के कंप्यूटर सेंसरों को भारती से बच निकलने का पता लग गया। ये नाराज़गी मुझ पर उतारना चाहता है। आहा, केबल से बाल जितने पतले तार अलग होकर मुझे जकड़ रहे हैं। इन तारों को मैं एक झटके में तोड़, आहा, तोड़ूं कैसे? ये तार तो पकड़ में ही नहीं आ रहे। उल्टा ये मेरे मांस में घुसकर मेरे शरीर को तेज धार वाली छुरी की तरह काट रहे हैं। इच्छाधारी शक्ति का प्रयोग करके बच निकलना होगा। इच्छाधारी शक्ति शक्ति को जगाते ही नागराज का शरीर कणों में बदलकर आज़ाद होना शुरू हो गया। लेकिन यह प्रक्रिया पूरी होने से पहले ही एकाएक रुक गई। बिजली के हाई वोल्टेज झटकों ने नागराज का ध्यान भंग करके उसको फिर से सामान्य रूप में ला दिया। आ तार शरीर को काटते जा रहे हैं। जल्दी इनकी धार मेरी हड्डियों के भी टुकड़े कर देगी और फिर मेरे कटे अंग फिर कभी नहीं जुड़ पाएंगे। इच्छाधारी शक्ति के सिवाय कोई और शक्ति मेरे काम नहीं आएगी और बिजली के झटके इच्छाधारी शक्ति को जगाने में व्यवधान डाल रहे हैं। आज शायद मेरी जान जाकर ही रहेगी, वह भी किसी जीवित प्राणी के हाथों से नहीं बल्कि एक मशीन के हाथों से मिल जाएगी मेरी जान। यह क्या? ओ यस, इस वक्त इसी की ज़रूरत थी मुझको। नागरसी बड़ी मुश्किल से उस डिब्बे को अपने शिकंजे में कस पाई, लेकिन एक बार शिकंजा कसते ही नागराज ने उस डिब्बे को केवलवान पर उछालने में समय व्यर्थ नहीं किया। ये क्या फेंका तूने मुझ पर? गोंद जैसी गाड़ी चीज़ है ये। गोंद जैसी नहीं, ग्रीस जैसी गाड़ी केवलवान। ये जेली जैसी चीज़ ग्रीज है जो मशीनों में चिकनाई के लिए इस्तेमाल होती है। ये तेरे केबलों को इतना चिकना कर देगी कि इनको जोड़ कर या गूंथ कर रख ही नहीं पाएगा। आ, मैं अपने केबल को जोड़ने में अपनी बैटरी की सारी ऊर्जा लगा रहा हूँ, लेकिन फिर भी ये फिसलते ही जा रहे हैं। ये तुम्हारी समस्या है केवलवान, मेरी समस्या तो हल हो गई। तुम्हारी ऊर्जा की खपत दूसरी जगह से होने के कारण तुम मुझे करंट नहीं लगा पा रहे।
अब मैं तुम्हारे अलग अलग हो चुके केबलों पर तब तक वार करता रहूँगा जब तक इसके अंदर के गुप्त स्थान पर छिपी बैटरी या कंट्रोल, कंप्यूटर कंट्रोल नष्ट ना हो जाए। प्रणाम। आहा, तू सचमुच जल्दी अपने इरादे में कामयाब हो जाएगा नागराज, इसलिए मुझे अपने बैकअप प्लान को लागू करना होगा। केबलों के सिरे ड्रिल की तरह घूमकर छत में छेद करने लगे और अंदर धंसने लगे और पूरी बिल्डिंग में अपने जाल फैलाने लगे। ओ my God, what's happening? देख नागराज, अब पूरी इमारत में मेरा केबल नेट फैल चुका है। अब इन तारों में तेज थरथराहट पैदा होगी, ये पूरी बिल्डिंग धूल में मिल जाएगी और इसी मलबे में दफन हो जाएगा भारती का शरीर। तुम एक मशीन हो ज़रूर हो, लेकिन तुमको बनाने वाले के सीने में दिल धड़कता होगा। उसने तुम्हारे अंदर ऐसा कमांड क्यों भरा जो एक इंसान की खातिर हज़ारों इंसानों को मार सकता है? आतंकवादियों के सीने में दिल होता तो ज़रूर है नागराज, लेकिन सिर्फ रक्त संचार के लिए। अब भारती को तीन मिनट में मेरे सामने ले आ, वरना हज़ारों जानें एक साथ जाएंगी। ऐसा नहीं होने दूंगा। तू मेरी नाक गति को नहीं जानता। मैं तीन तो क्या दो मिनटों के अंदर अंदर इस इमारत को खाली करवा दूंगा। नाग जाल फैलाकर इस इमारत के चारों तरफ, और लोग उस पर कूद कूद कर बच जाएंगे। तुझ में ऐसी क्षमता है, तू ऐसा कर सकता है, इसलिए मैं तुझको इतना समय ही नहीं दूंगा कि तू भारती या किसी और को भी सावधान कर सके। ये मूर्खों की तरह मेरे बहकावे में आकर मेरे पीछे पीछे भाग रहा है। मैं शाफ्ट के ज़मीन तक पहुंच गया हूँ, लेकिन इसने मेरा पीछा नहीं छोड़ा है। गुड, बस नागराज, यहाँ से तू आगे नहीं जाएगा। मेरे केबलों ने बाहर जाने का रास्ता बंद कर दिया है। तेरा इच्छाधारी कण तक यहाँ से बाहर नहीं जा सकता। तू किसी को भी सावधान नहीं कर सकता। अब देख भारती की मौत का तमाशा। छत पर धंसे हुए केबल मेरे केबलों में कंपन शुरू हो गया है। दस सेकंड में पूरी बिल्डिंग ट्विन टावर की तरह गिर जाएगी। इस बिल्डिंग का भविष्य चाहे जो भी हो, लेकिन तेरा भविष्य कह रहा है कि तेरा हाल उस हवाई जहाज की तरह होने वाला है जो ट्विन टावर में जा घुसा था। वो कैसे? ऊपर देख। आ चीख खत्म होने से पहले ही लिफ्ट केबल बांध पर आ गिरी। इसको तोड़ने के लिए किसी ऐसे तगड़े वार की ज़रूरत थी, इसलिए मैं इसको यहाँ लाया था ताकि मेरे संकेत पाते ही सरपरस्ती लिफ्ट को छोड़ दे और लिफ्ट की टक्कर इसका कचूमर बना दे। धम। अब ये केबल के मुड़े तुड़े ढेर के अलावा और कुछ भी नहीं है। ओ three cheers for Nagraj. Hindi में बोल, नागराज जिंदाबाद। नेतागिरी मत झाड़ो, बोलो नागराज धन्यवाद। ठीक है ठीक है दोस्तों, झगड़िए मत, मैंने आपका धन्यवाद स्वीकार किया। वो तो समझे, पर बिल्डिंग में घुसे केबलों को तो निकाल दो। यह काम आप लोग का है, नागराज हर काम नहीं कर सकता। मैं बिल्डिंग को टूटने से बचाया, आप लोग इसको सजाएं संवारें। चल भाई, तोड़ फोड़ करें ये संवारें हम। कुछ लोगों के लिए कितना भी कर दो फिर भी उनको शिकायत बनी रहती है। खैर फिलहाल तो भारती के हालचाल का पता किया जाए।
भारती के ऑफिस में। आप लामे कयामत वाला असाइनमेंट तुरंत छोड़ दीजिए भारती जी। क्या कह रहे हैं मिस्टर पहलेजा जी? दो आतंकवादियों के डर से देश की सेवा करनी छोड़ दूं? मैं आतंकवादियों की नहीं, उस अजीबोगरीब मशीन की बात कर रहा हूँ जिसने नागराज ने जिससे नागराज ने आपकी जान बचाई है। उस यंत्र का आतंकवादियों से कोई संबंध नहीं है। हो सकता है भारती, इसके पीछे आतंकवादियों का हाथ हो। उनका प्लान यह रहा होगा कि फियादीन मुझको उलझाए रखें और तब तक केवलमान तुमको ख़त्म कर देगा। यह तुम इतनी पक्की तौर से कैसे कह सकते हो नागराज? क्योंकि केवलवान ने एक बार अपने मालिकों के स्थान पर क्रूर दिल वाले आतंकवादियों का जिक्र किया था। लेकिन लेकिन जैसा मैंने सुना है उस हिसाब से तो केवलवान किसी उच्च तकनीक का निर्माण था। बिना दिमाग वाले आतंकवादी भला उसको कैसे बना सकते हैं? आतंकवाद का चेहरा काफ़ी बदल गया है भारती। आज के आतंकवाद को चलाने वाले पढ़े लिखे और अरबपति अपराधी हैं। वे अपने मकसद के लिए आतंकवाद फैलाने में प्रोफेशनलों की मदद लेते हैं। किसी आतंकवादी ने किसी मैकेनिकल एक्सपर्ट से केवलवान जैसी चीज़ बनवाई होगी। तुम्हारा कहना सही हो सकता है नागराज, लेकिन अगर ऐसा है तो आतंकवाद के हाथों दुनिया खतरे में है। न्यूयॉर्क के ट्विन टावरों को यात्री विमानों के द्वारा ध्वस्त करना इसकी एक जीती जागती मिसाल है। अगर आतंकवाद दुनिया के लिए खतरा है तो आतंकवाद के लिए मैं खतरा हूँ भारती। मिटा डालूंगा मैं ऐसे आतंकवाद को। इसी वक्त एक अनजान स्थान में दुनिया खतरे में है, मेरा मतलब पृथ्वी खतरे में है आतंकवादियों के हाथों। वो तो होनी के अधिकार अधीन होकर ही काम कर रहे हैं। खतरा नागराज की तरफ से है। आज उसने भारती को बचाकर अनहोनी कर दी। ओह, यानी भारती का मृत्यु योग टल गया। कहीं उसका दूसरा मृत्यु योग भी ना टल टल जाए। अगर नागराज अपनी टांग अड़ाता रहा तो ऐसा ही होगा। नागराज को रोकना होगा, वरना होनी को अनहोनी बनाकर हमारे काम में दखल दे रहा है। नागराज को समझाओ कि वे सृष्टि के नियमों में दखल ना दे। हमको पूरा विश्वास है कि तुम नागराज को यह समझाने में सफल होगे, परंतु यह कार्य भारती पर दूसरा मृत्यु योग आने से पहले हो जाना चाहिए। जो आज्ञा सर्वस्वामी। नागराज हमेशा की तरह निर्दोषों की जान को मौत के जबड़े से छीनने में जुटा हुआ था। भारती पर दूसरा हमला होने से पहले ही मुझे आतंकवादियों का पता लगाना होगा। अरे, एक और अपराध! ये अपराधी मुझे दो पल की फुर्सत दें तो मैं आतंकवादियों को ढूंढ पाऊँ ना। खैर, फिलहाल तो इनको बचाता हूँ। लेकिन इससे पहले कि नागराज घटनास्थल पर उतर पाता, उसको पास की एक इमारत में खींच लिया गया। बस नागराज, अब तुमको सृष्टि के कार्यकलापों में और दखल नहीं देने देंगे। कौन हो तुम लोग? हम लोग प्रभु की सृष्टि चलाने की जिम्मेदारी है। प्रभु के तय नियमों के अनुसार हम उनको चलाते हैं। तुम हमको संरक्षक कह सकते हो, ब्रह्मांड के अमर संरक्षक। आप मुझसे क्या चाहते हैं? तुमको बताना चाहते हैं कि तुम सृष्टि के नियमों में दखल अंदाजी कर रहे हो। इंसानों को प्रभु की बजाय अपने ऊपर निर्भर बना रहे हो। लोग भगवान बचाओ नहीं बल्कि नागराज बचाओ बचाओ करने लगे हैं। जिनका मृत्यु योग आया हुआ हो उनका मृत्यु योग तुम टाल देते हो। अगर कोई बुरा इंसान किसी भी को मारता है तो उसके पीछे सृष्टि का एक तय काल चक्र होता है और उस चक्र को बिगाड़ने की कोशिश मत करो। छोड़ दो इंसानों को बचाने की प्रवृत्ति और जैसा हो रहा है वैसा होने दो। आप क्या बकवास कर रहे हैं, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। फिलहाल तो आप दोनों मेरा इंतजार कीजिए, मैं गुंडों से निपट कर आता हूँ, फिर आराम से आपकी राम कहानी सुनूंगा।
तुम कहीं नहीं जाओगे नागराज, अब हम तुम्हें सृष्टि के नियमों को बदलने नहीं देंगे। मानवों को अपने आप जीना सीखना होगा, किसी अमानवीय शक्ति की मदद के लिए बगैर। और अगर इनमें उनकी जान भी जाती है तो चाहे, आखिर एक ना एक दिन तो जान वैसी ही जानी है। कैसे संरक्षक हो तुम लोग? जिनकी रक्षा करने का दावा करते हो उसी को नष्ट होता देख रहे हो? मुझे तो तुम लोग किसी नाटक के एक्टर लग रहे हो, पर तुम मुझको रोक नहीं पाओगे। रोकना है तो अपनी सांसों को रोको, वरना बेहोश हो जाओगे। हम बेहोश नहीं होते। सच पूछो तो हम कभी सोते भी नहीं हैं। यह क्या हो रहा है? विषफुंकार सचमुच बेअसर साबित हो रही है और इनका अद्भुत वार मेरे स्नायु तंत्र को प्रभावित कर रहा है। मुझे शरीर को हिलाने में भी दिक्कत हो रही है। क्या ये सचमुच अमर संरक्षक है? अभी पता चल जाएगा ये अमर है या नहीं। कम से कम इंसान तो नहीं लग रहे, इसलिए मुझे इनको ख़त्म करने में कोई हिचकिचाहट नहीं होगी। नागराज के उस वार ने संरक्षकों के पैर ज़मीन से उखाड़ दिए और संरक्षकों ने पैर दोबारा ज़मीन पर नहीं रखे। देखो, हम उड़ सकते हैं। अब तो तुमको हम पर यकीन आया ना? तुम्हारे वार भी का भी हम पर कोई असर नहीं होगा। मेरे कई दोस्त हैं जो हवा में उड़ सकते हैं। इसमें चमत्कार जैसी क्या बात है, जैसे परमाणु और शक्ति। तुमको चमत्कार देखना है तो देखो। तुम हम पर हमला इसलिए कर पाए क्योंकि हमने तुमको मौका दिया था। अगर हम तुमको मौका ना देते तो तुम हमला करना तो दूर, हमको देख तक नहीं सकते थे। ओहो, सारा शरीर थरथरा रहा है। मैं खड़े होने तक की स्थिति में नहीं हूँ। इस बार से बचना होगा, बचना होगा। नागराज पानी की टंकी पर चढ़ता चला गया और कुछ पलों के बाद नागराज टंकी में भरे पानी में तैर रहा था। आहा, पानी में मेरे शरीर के कंपनों को सोख कर हल्का कर दिया है। अब मैं आराम से सोच सकता हूँ कि ये वाकई ब्रह्मांड के संरक्षक हैं या कोई नाटकबाज। लेकिन ऐसा नाटक करने से भला इनको क्या फ़ायदा हो सकता है? इन्होंने तो मुझ पर जानलेवा हमला तक नहीं किया। खैर, ये बाद में सोचूंगा। पहले तो उस जोड़े को गुंडों से बचाना है। इच्छाधारी रूप में गायब होकर नीचे पहुंचता हूँ ताकि संरक्षक व्यवधान न डाल सकें। ओहो, टंकी के मुंह को संरक्षकों ने किसी प्लास्टिक जैसी चीज़ से ढक दिया है। हाँ नागराज, तुम जा हम जानते थे कि तुम ऐसी ही कोशिश करोगे। इस अवरोध ने तुमको हमारी नज़रों से ओझल नहीं होने दिया। अब खेल बहुत हो गया, अब तुमको शांति से हमारी बात सुननी होगी। ओहो, इमारत से लगे सरिये अपने आप बढ़कर मुझे गिरफ्त में ले रहे हैं, पर मुझको इस कैद से छूटने में एक सेकंड लगेगा। इच्छाधारी शक्ति के द्वारा तुम्हारी ऐसी कोई भी कोशिश नाकाम होगी, करके देख लो। आहा, इच्छाधारी शक्ति का प्रयोग करते ही मुझे ऊर्जा के झटके लग रहे हैं। देखो नागराज, हम तुमको दो संभावित घटनाक्रम दिखाते हैं। एक तो वह कि जब तुम जोड़े को बचाने जाते हो तो क्या होता है, दूसरा यह है कि अगर तुम बीच में दखल ना देते तो क्या होता है। ईंटों का वह ढांचा तेज रोशनी की चमक में लगभग गायब हो गया और जब रोशनी खत्म हुई तो अद्भुत, उस ईंटों के ढांचे के स्थान पर एक अजीब सी मशीन उभर आई है। हाँ नागराज, हमको संभावित भविष्य देखने के लिए यंत्रों की आवश्यकता नहीं है, परंतु तुमको दिखाने के लिए अवश्य है। देखो, इसमें ध्रुव भी है।
उस जोड़े को बचाने तुम घटनास्थल पर पहुँच रहे हो। नागराज चिल्ला, लेकिन नागराज नहीं आने का है। अरे वे कितनों को एक साथ लुटने से बचाएगा? मेरी पत्नी को छोड़ दो, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ, पैर पड़ता हूँ। छोड़ देता है बाप, जरूर छोड़ देगा। पन क्या करे, उंगली अंगूठी उंगली में फंस गई है। एक सेकंड में उंगली काट कर अंगूठी निकालेगा, फिर छोड़ देगा तेरी बीवी को। बस तू उंगली नहीं काटेगा, अपनी ज़िंदगी काटेगा जेल में। नागराज, अरे बाप रे, तेरे को और कोई काम नहीं है क्या? वो मिसकिलर या शाकुरा से जाके भिड़। मेरे लिए जितना महत्वपूर्ण बड़े अपराध रोकना है, उतना ही महत्वपूर्ण मामूली अपराधों को भी रोकना है, क्योंकि तुम अपराधी ही वे पौधे हो जो बाद में पेड़ बनकर बड़े अपराधी बन जाते हो। फू, रुक जा नागराज, वरना मैं इसका भेजा उड़ा दूंगा। पहले ये बता कि तुझे अपनी शर्ट के अंदर कुछ रेंगता हुआ सा महसूस हो रहा है या नहीं? हो रहा है, कोई मामूली कीड़ा होगा। देख ले, कीड़ा मामूली है जहरीला। या या या, या। धड़ाक। धन्यवाद नागराज। धन्यवाद कैसा, यह तो मेरा फ़र्ज था। अब इन दोनों लुटेरों को पुलिस के हवाले कराऊं। देखा तुमने इंसानों को कैसे डरपोक बना दिया है। अब देखो, अगर तुम्हारे आने की उम्मीद ना होती तो जोड़ा क्या करता। इसके लिए तुमको किसी यंत्र की आवश्यकता नहीं है, तुम इसे वास्तविकता में देख सकते हो। देखो, हमने ऐसा इंतजाम कर दिया है कि हमको कोई देख ना पाए, और जोड़े तथा लुटेरों के दिमाग में भी ये संदेश भर दिया है कि नागराज बहुत दूर होने के कारण यहाँ नहीं आ सकता। मुझे चाहे जितना मार लो, पर मेरी पत्नी को छोड़ दो। छोड़ देगा बाप, क्या है, अंगूठी उंगली में फंस गई है, उंगली काट कर निकालेगा, फिर बाकी बची बीवी को छोड़ देगा। आ कमीने, मैंने कहा था ना मेरी पत्नी को हाथ मत लगाना। क्या करता है भीड़ू, इसमें गोली है, चलती है तो आदमी मर जाता है। ओह, तो मैं अब तक बेकार ही तुम जैसे चूहों से डर रहा था। बाजी पलटती थर थर कांपने लगे। प्रीति, कार में मोबाइल रखा है, पुलिस को बुलाओ। ओके माई नागराज। देखा नागराज, तुम्हारे बीच में नहीं पड़ने से मुसीबत अपने आप ही टल गई। ये समझ गए कि अब इनको अपनी रक्षा खुद ही करनी चाहिए और उसमें सफल भी हुए। अब तुमको बात का रखने का कोई अर्थ नहीं है। जो हम दिखाना और बताना चाहते थे वह तुमने देख सुन लिया। अब फैसला तुमको करना है। मैंने भी ये महसूस किया है कि लोग मुझ पर कुछ ज़्यादा ही निर्भर होते जा रहे हैं। वे अपना काम भी मुझसे ही निकल करवाना चाहते हैं। लेकिन अगर मैंने आतंकवाद और अपराध से लड़ना छोड़ दिया तो अपराध और अपराधी दोनों ही बढ़ सकते हैं। उसको जानने का एक ही तरीका है नागराज, कुछ दिनों के लिए मानवों की ज़िंदगी और मौत में दखल देना बंद करके देखो क्या नतीजा निकलता है। ठीक है, मैं ऐसा करके देखूंगा, लेकिन तुम्हारे लिए ऐसा करना मुश्किल होगा कि किसी की भी जान खतरे में देखते ही तुम उसे बचाने के लिए अपनी शक्तियों का प्रयोग शुरू कर दोगे, चाहे जानकर करो या अनजाने में। हाँ, ऐसा हो सकता है, परंतु इसका भी एक हल है मेरे पास। मैं ऐसा इंतजाम करूंगा कि मैं चाहकर भी नाग शक्तियों का प्रयोग ना कर सकूं और अपने आप को सम्मोहन आदेश देकर अगल और फिर मैं नागराज चाहकर भी अगले सात दिनों तक अपनी किसी भी नाग शक्ति का प्रयोग नहीं करूंगा। और ऐसा नागराज को नागराज का आदेश है।
हम प्रसन्न है कि सृष्टि की भलाई के लिए तुमने सही दिशा में कदम उठाया नागराज, लेकिन यह प्रयोग एक सप्ताह के लिए है, इसलिए तुमको एक काम और करना होगा। जनता में सूचना फैलानी होगी कि नागराज अपराध उन्मूलन से संन्यास ले रहा है, ताकि जनता मुसीबत में पड़ने पर तुम्हारा इंतजार न करती रहे और इसी में एक सप्ताह गुजर जाए। ठीक है, प्रयोग का सही नतीजा जानने के लिए ऐसा करना ज़रूरी है, मैं ऐसा ही करूँगा। तो फिलहाल विदा दो नागराज, हम तुम पर नज़र रखेंगे और ज़रूरत पड़ी तो तुमसे मुलाकात करेंगे। विदा संरक्षकों। और फिर मैं अपराध और आतंकवाद से निपटने का अभियान अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर रहा हूँ। क्या बोल रहे हो नागराज? होश में तो हो? अरे ये तो भारतीय चैनल पर नागराज का सजीव इंटरव्यू आ रहा है मॉर्निंग टाइम पर। एकाएक ये ख्याल आपको कैसे आया? कुछ समय से मैं ये महसूस कर रहा हूँ कि लोग नागराज पर कुछ ज़्यादा ही निर्भर होते जा रहे हैं। अब मैं उनको अपने दम पर जीने का मौका देना चाहता हूँ, और जैसा वे नागराज के आने से पहले रहते थे। ओ गॉड, नागराज मजाक तो नहीं कर रहा? पर यह कैसे हो सकता है? कल तक तो यह बिल्कुल ठीक था, बल्कि इसने मेरी जान ही बचाई थी। कुछ तो कारण ज़रूर होगा भारती, वह कारण पता करना होगा। सॉरी दादाजी, आज आपको बगैर नाश्ता कराए ऑफिस जाना होगा। भारती कम्युनिकेशन में सारी दुनिया को पता चल गया है कि नागराज रिटायर हो रहा है। अब मैं भी राज बनकर काम पर लग जाऊं, वरना राज को भी रिटायर कर दिया जाएगा। राज, क्या तुम अंदर हो राज? ये तो भारती की आवाज़ है। कम इन मैडम। ये क्या तमाशा है राज, तुम रिटायर कैसे हो सकते हो? शांत मैडम शांत, मैं नहीं नागराज रिटायर हो रहा हूँ। आप गुस्से में मुझे नागराज समझ रही हैं। आज सभी का दिमाग गड़बड़ हो रहा है। ओ सॉरी राज, मैं तो भूल ही गई थी कि दरवाज़ा खुला हुआ था। पर नागराज एकाएक रिटायर क्यों हो रहा है? नागराज रिटायर हो नहीं रहा बल्कि हो चुका है भारती, उसकी शक्तियाँ भी फिलहाल गायब हो चुकी हैं। ऐसा तुम क्यों कर रहे हो नागराज? जनता का तुम पर जो भरोसा है वह एकदम टूट जाएगा। उनको नागराज पर नहीं, अपने आप पर भरोसा होना चाहिए। यही करने के लिए नागराज रिटायर हो रहा है। देखती जाओ, एक दो दिनों में नतीजा सामने आ ही जाएगा। जो नतीजे सामने आए वो अच्छे ही थे। लूट का धंधा छोड़ भीड़ू और लड़ाई सीखने का स्कूल खोल ले। नागराज के जाने के बाद आजकल हर कोई ऐसा ही स्कूल में भर्ती हो रहा है। यार नागराज था तो अच्छा था, ड्यूटी पर एक दो झपकी मारने को मिलता था, पर अब तो अक्खा टाइम ही जगह रहना पड़ेगा। पहले जो भीड़ एक चाकू देखकर सहम जाती थी वो अब पिस्तौल से भी नहीं डरती। कई गुंडों को तो भीड़ पीट पीट कर भगा चुकी है। अब लूटपाट तभी करना जब नागराज वापस आ जाए, वो ज़्यादा रहम दिल था। महानगर की अपराध दर में भारी गिरावट। कुछ जघन्य अपराध अभी भी हो रहे थे, पर उनकी संख्या ना के बराबर थी। सृष्टि का संतुलन एक बार फिर स्थापित हो रहा था। यहीं पर मैंने सृष्टि की भलाई के लिए अपनी नाग शक्तियों को सुलाया था, लेकिन फिर भी मुझे मायूसी सी क्यों महसूस हो रही है? शायद इसलिए क्योंकि मैं जनता का रक्षक बनना चाहता था। यही मेरा काम है, इसी के लिए मेरा जन्म हुआ था। लेकिन अगर जनता में ऐसे ही विश्वास जगता रहा तो फिर वह स्वयं ही अपराध को समाप्त कर देगी। नागराज फिर कभी नहीं आएगा, क्योंकि नागराज की फिर आवश्यकता ही नहीं रहेगी। तुमने सत्य को खुद ही देख कर समझ लिया नागराज। प्रभु की सृष्टि अपने आप को संभालने में सक्षम है। संरक्षक काफ़ी दिनों के बाद आए हैं आप। तुम भी तो बहुत दिनों बाद नजर आए हो नागराज।
हम सिर्फ तुमसे यह कहने आए थे कि हमेशा के लिए अपनी शक्तियों का प्रयोग ना करने की शपथ ले लो। जब तक तुम जिसे, अब तक तुम जिसे इंसान की भलाई समझ रहे थे, वह वास्तव में इंसानों के प्रति बुराई हो रही थी। आप ठीक कह रहे हैं, ऐसा ही करना होगा नागरा नागराज अब एक हमेशा एक साधारण इंसान ही बनकर रहेगा। भारती पर खतरा अभी मंडरा रहा था राजनगर में। हम अपनी जान दे देंगे, लेकिन आतंकवादियों को कश्मीर हिंदुस्तान से अलग नहीं करने देंगे। कुछ करो इस लड़की का जनरल, वरना हमारे आका हमारे बदन के टुकड़ों को अलग अलग कर देंगे। हम इंतज़ार सिर्फ ये है। हाँ, अब तो नागराज का भी लफड़ा भी नहीं है। हम तो इंतज़ार सिर्फ इस बात का यह जानने के लिए कर रहे थे नागराज कहीं रिटायरमेंट की चाल तो नहीं चल रहा, पर अब हम और देर नहीं करेंगे, क्योंकि हम ज़्यादा दिनों तक कश्मीर छोड़कर राजनगर में नहीं रह सकते। भारती को जल्द से जल्द मरना होगा। Welcome from Kashmir Bharti. कोई काम नहीं था तो तुमको एयरपोर्ट लेने चला आया। काम करना तो नागराज ने छोड़ा है, फिर राज कैसे खाली हो गया? वैसे तुम सही थे और मैं गलत। नागराज के गायब होने से जनता में जो विश्वास पैदा हुआ है उस पर यकीन करना मुश्किल है, और इससे कम अपराध दर तो शायद राम राज्य में भी नहीं रही होगी। सुना है कि तालों की बिक्री खत्म। ओहो तड़ाक, तेरी ज़िंदगी पर लगा मौत का ताला आज खोल देगा लोगों और तेरी आत्मा को आज़ाद कर देगा। ओहो, इस बार आतंकवादियों ने हमला करने में ज़्यादा देर नहीं की। भागना चाहती है भारती तो भाग, देखूं तू कितनी दूर तक भाग सकती है। लोगों के पैर लंबे होने लगे और दो ही कदम भरने के बाद वह भारती से आगे पहुंच चुका था। अब बता तू कहाँ भागेगी? कानून के तो सिर्फ हाथ लंबे होते हैं भारती, लेकिन आतंकवाद के हाथ, पैर, गर्दन, धड़ सभी कुछ लंबा होता है। आतंकवाद से बचकर कोई नहीं भाग सकता। आहा, मेरी बाहें उखड़ जाएंगी। उससे पहले मैं इसके पैर ज़मीन से उखाड़ दूंगा। राज तुम दूर हट जाओ, मैं इससे निपट लूँगी। भारती मुझे कमज़ोर समझकर दूर हटने के लिए कह रही है, लेकिन नाग शक्तियाँ सुप्त होने के बावजूद भी मेरी शारीरिक शक्ति अभी मेरे पास है, क्योंकि मेरी ये शक्ति दिमाग से संचालित नहीं होती, इस कारण इसको सम्मोहन आदेश से नहीं दबाया जा सकता। मुझे रोको मत भारती, मैं इससे निपटता हूँ। तड़ाक। मैं जानती हूँ, लेकिन इस रूप में अगर तुम अपनी आश्चर्यजनक शक्ति का प्रयोग करोगे तो तुम्हारे गुप्त रूप का भेद खुल सकता है, और मुझे पूरा यकीन है कि समाज को भविष्य में नागराज की आवश्यकता पड़ने वाली है। भारती ठीक कह रही है, आसपास के लोग जमा हो रहे हैं, इनके दिमाग में शक पैदा हो सकता है। मैं दो तीन सेकंड में नागराज बनकर वापस आ जाऊंगा। राज पिटेगा, भागेगा और फिर नागराज घटनास्थल पर आएगा। ताड़। भारती लोगों का मुकाबला तो कर रही थी बहादुरी से, लेकिन सिर्फ बहादुरी काफ़ी नहीं थी। ठन शिकंजा उसकी गर्दन पर आ कसा और सांस की नली पर दबाव पड़ने से भारती की आंखों के आगे रंग बिरंगे सितारे चमकने लगे। सांस की नली कड़कने लगी, बेहोशी दिमाग पर छाने लगी, लेकिन उससे पहले कि बेहोशी का अंधेरा मौत की नींद मिल जाता, धड़ाक।
लोगों को भारती गर्दन छोड़ देनी पड़ी क्योंकि घटनास्थल पर आ गया था। नागराज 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 वापस आ गया? Thank God. अब भारती को कुछ नहीं होगा क्योंकि मैं भारती को सुरक्षित कार में रख जा रखाऊंगा। नागराज की एक ही किक ने कार सीधी हो गई, तड़ाक। लेकिन भारती को कार में रखने के बाद नागराज को लोगों तक वापस जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। लोगों खुद उस तक आ गया था। मेरे और मेरे भारतीय किलर प्रोग्राम के बीच जो कोई भी आएगा उसे मरना पड़ेगा, चाहे वह तू ही क्यों ना हो नागराज। जब इन, जब इंसान आज तक मुझे नहीं मार पाए तो भला उनके द्वारा बनाई गई मशीन मुझे क्या मारेगी। हाँ, लेकिन मैं तेरे पुर्जे पुर्जे ज़रूर कर सकता हूँ। मेरे सारे अंगों की वेल्डिंग की गई है, उनको तोड़ना असंभव है नागराज, लेकिन तेरे शरीर पर तारों के जो गुच्छे हैं उनको तोड़कर शॉर्ट सर्किट करना ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। होगा, क्योंकि इन तारों को भी वेल्ड किया गया है और इनके ऊपर बुलेट प्रूफ प्लास्टिक की परत चढ़ी है। तू ना तो प्लास्टिक का खोल हटा सकता है, ना ही तारों को तोड़ सकता है। इससे पहले कि नागराज कुछ कर पाता, उसे ऊपर घने पेड़ के ऊपर खींच लिया गया और उसको खींचने वाले थे। संरक्षक, तुम यहाँ कैसे? तुम पर नज़र रख रहे थे और हम यही सवाल हम तुमसे पूछना चाहते हैं नागराज। तुमने तो काल चक्कर में बाधा ना डालने की शपथ ली थी। शपथ मैंने नहीं तोड़ी है, मैं तो आम आदमियों की तरह मुकाबला कर रहा हूँ, बगैर नाग शक्तियों के। लेकिन अगर तुम अनजाने में नाग शक्तियों को फिर जगा बैठे। संरक्षक यह नहीं समझ रहे कि सम्मोहन की अवधि पूरी होने तक नागराज नाग शक्तियों का प्रयोग नहीं कर सकता, लेकिन मैं इस बात का फ़ायदा उठा सकता हूँ। मैं ऐसा नहीं करूँगा, लेकिन एक शर्त पर, तुम भारती को इस खतरे की जगह से ले जाओ और घर तक पहुँचा दो। ले लेकिन लेकिन ऐसा करके तो हम खुद काल चक्र में व्यवधान डालेंगे। यह मैं नहीं जानता, मेरी यही शर्त है। बोलो, मानते हो नहीं? ठीक है, हमें स्वीकार है। नीचे लोगों फिर से भारती तक पहुंचने में नाकाम रहा। लोगों के छू पाने से पहले ही नागराज भारती को उठा चुका था और फिर भारती हमेशा के लिए उससे दूर जा चुकी थी। वाओ, अमेजिंग, यकीन नहीं होता। अब मुझे भारती की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अब तू अपनी चिंता कर लोगों। रोबोट मरने से नहीं डरते, ना ही उनको दर्द दर्द होता है, लेकिन इंसानों को होता है। बता बता हुआ कि नहीं? तूने मेरे शिकार को भगाया, अब तू मेरा शिकार बनेगा। नागराज की हड्डियां आपस में टकराने लगी। आहा, बगैर नाग शक्ति के आज़ाद होने होना मुश्किल लग रहा है और इस बेल्ट किए गए जोड़ों को मैं तोड़ नहीं पा रहा हूँ और ना ही तारों का प्लास्टिक का कवर हटाकर शॉर्ट सर्किट कर पा रहा हूँ। ओहो, फैशनेबल महिला है, वह मेरी मदद कर सकती है। इसके पास वह चीज़ ज़रूर होगी जो मुझको चाहिए। रुकिए मैडम, डरिए मत, मुझे आपके पर्स से कुछ चाहिए। और फिर पर्स से निकली शीशी के द्रव को तारों में उड़ेलते ही चिंगारियाँ तड़कने लगी। ये क्या किया तूने? तारों का बुलेट प्रूफ प्लास्टिक कवर कैसे गल गया? इस नेल पॉलिश रिमूवर से जो प्लास्टिक की किसी भी परत को गला देती है, चाहे वह बुलेट प्रूफ ही क्यों ना हो। शॉर्ट सर्किट लोगों के पूरे शरीर में दौड़ता चला गया और खत्म हो गया लोगों।
तुम कहाँ चले गए थे नागराज? महानगरवासी तुमको देखने के लिए तरस गए थे। क्या हमारा नाता तुम्हारे साथ सिर्फ अपराध के कारण है? अगर अपराध खत्म हो गया तो क्या तुम हमको कभी नहीं मिलोगे? जवाब दो अंकल। तुम सब ठीक कह रहे हो। नागराज वापस आएगा और एक बार फिर महानगर के आकाश पर लहराएगा नागराज। लेकिन फिलहाल मुझे भारती को देखने जाना है। भारती यहाँ थी। ये क्या है? भारती का मृत्यु योग एक बार फिर टल गया सर्वस्वामी। इस बार भी ऐसा नागराज के कारण हुआ है, इसलिए ये भारती को यहाँ ले आए। अच्छा किया, क्योंकि फिलहाल भारती का मृत्यु योग कुछ समय के लिए टल गया है। अब इसका यंत्रणा योग शुरू हो रहा है। संरक्षकों, अब तुम भी जाकर विश्राम करो। जैसी आज्ञा स्वामी। खटर। कौन? नागराज, तूने मुझे पहचान लिया सुप्रीम हेड, और मैंने तुझे। बिना नाग शक्तियों के तुम यहाँ तक कैसे पहुँच गए? जब तुम्हारे मशीनी रोबोट संरक्षकों के हाथों में मैंने भारती को सौंपा था तो उस पर कार में रखा हुआ एक यंत्र भी लगा दिया था। वह यंत्र जीपीएस था, यानी ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, जो कहीं पर से भी अपनी स्थिति बताता रहता है। उसी की मदद से मैं यहाँ तक आ पहुँचा। लेकिन तुमको संरक्षकों पर मशीनी होने का शक कैसे हुआ? अगर वे वास्तव में संरक्षक होते तो उसको मेरे गुप्त रूप के बारे में भी पता होता। उन्होंने मुझे मेरे गुप्त रूप में छेड़ा तक नहीं, सिर्फ तभी मुझे पहचाना जब मैं नागराज के रूप में सामने आया। और जब ये भारती को उसके घर की तरफ ले जाने के बजाय दूसरी तरफ ले गए तो मेरा शक और पक्का हो गया। लेकिन यह तो मानना पड़ेगा नागराज कि मैंने तुमको मूर्ख बना दिया, कहो कि भ्रम में डाल दिया, लेकिन आखिरकार मैंने तुमको पकड़ ही लिया। और अब मैं ये जानना चाहता हूँ कि तुम ये सब अपने आप किया या किसी के कहने पर? अपने आप क्यों करूँगा? फिर मुझे पैसा कौन देगा जिसने मुझे कॉन्ट्रैक्ट दिया है? वह अभी भारती को लेने आने वाला है। जब तुमने केवल बाँध को तोड़ दिया तब हम सोचने में मजबूर हो गए कि कैसे तुमको अपनी शक्ति का इस्तेमाल करने से रोका जाए। एक ही तरीका था तुमको ये दिलाना कि तुम्हारी शक्ति के प्रयोग से बुराई हो रही है। बस हमने एक नाटक करने की सोची। एक इमारत की छत पर कई रोबोट के कई तरह के यंत्र फिट कर दिए और उस पर रोबोट संरक्षकों को तैनात करने के बाद हमारे दो आदमी हमारे दो अन्य आदमियों को लूटने लगे। तुम वहाँ पर पहुँचे और हमारे जाल में फंस गए। तुमने अपनी शक्तियों के सम्मोहन द्वारा सुला भी दिया, पर हमको भरोसा नहीं था, इसलिए भारती पर दूसरा हमला करने से पहले हमने कुछ दिनों का समय यह देखने के लिए किया कि नागराज वाकई गायब हो गया या नहीं। लेकिन इस दौरान तुमने अपराध दर को बढ़ने से कैसे रोक रखा? मामूली सी बात थी, सारे अपराधियों और को चेतावनी और पैसे दोनों ही दिए जा चुके थे, फिर भी जो अपराध करने की कोशिश करते उनको मेरे आदमी मार भगाते थे। खैर, अब तुम आत्मसमर्पण करोगे सुप्रीम हेड, या फिर तुम्हारा चमचा तमारा मुझे रोकने की कोशिश करेगा? तमारा मेरा सेवक है, कोई फाइटर नहीं। वैसे भी तुम भूल रहे हो कि तुम एक सप्ताह तक अपनी नाग शक्तियों का प्रयोग नहीं कर सकते, और एक सप्ताह पूरा होने में भी एक घंटा बाकी है। तमारा तमारा ने इशारा पाते ही उस दरवाजे को खोल दिया और ओ, इस बार तुम मुझसे बचकर नहीं जा पाओगे, भाग पाओगे। मैं जाऊंगा और भारती को भी लेके जाऊंगा। तुम अपनी चिंता करो, क्योंकि बगैर नाग शक्तियों के तुम जिंदा नहीं बच सकते।
ये क्या बकवास कर रहा है? दरवाजे और मेरे बीच में तो कुछ भी नहीं है। नागराज ने कदम बढ़ाया और उसको खतरे का एहसास होते देर नहीं लगी। धम ओहो, पथरीले ब्लॉक पिस्टन के सहारे एक दूसरे से टकरा रहे हैं। बाल बाल बचा वरना मैं भी मेरी चटनी बन जाती। लेकिन नीचे कूद कर भी मैं बचूँगा नहीं, क्योंकि इस ज़मीन का हर पथरीला ब्लॉक ऐसा ही है। जिस ब्लॉक पर ही पैर रखता हूँ वह ऊपर उठ जाता है और उसके ऊपर की छत वाला ब्लॉक उससे आ टकराता है। बचने का रास्ता सिर्फ इच्छाधारी शक्ति या फिर धसक सर्प है, जिनकी मदद से मैं पथरीले ब्लॉक के पिस्टनों को तोड़ सकता हूँ। लेकिन नाग शक्तियाँ आई कहाँ से? नागराज तो एक सप्ताह तक उनका प्रयोग नहीं कर सकता। वो सम्मोहनादेश था कि नागराज नाग शक्तियों का प्रयोग नहीं करेगा, लेकिन राज तो नाग नाग शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। सम्मोहनादेश ने राज पर ऐसा कोई प्रतिबंध नहीं लगाया। ब्लॉक से बचते बचते ही नागराज राज का रूप धारण करने लगा और रूप पूरा होते ही नाग शक्तियाँ सक्रिय हो उठी। बड़ाम ओम, अब मैं कुछ ब्लॉक्स को धसक सर्पों की मदद से तोड़ सकता हूँ और कुछ ब्लॉक्स के बीच इच्छाधारी कणों में बदलकर सुरक्षित निकल सकता हूँ। अब मुझे सुप्रीम हेड और भारती तक पहुँचना है। वे भी ज़्यादा दूर नहीं गए होंगे, लेकिन उन तक पहुँचने से पहले मुझको एक बार फिर नागराज बनना होगा। बाहर आ नागराज का आ गया। ये जिंदा कैसे बच गया? मैं इसको रोकता हूँ। तुम लोग अपना माल, मेरा मतलब भारती को लेकर यहाँ से निकलो। वे आतंकवादी भारती को लेकर भाग रहे हैं, मुझे उन्हें रोकना होगा। तू उनको नहीं रोक पाएगा नागराज, मैं तुझे ऐसा नहीं करने दूंगा, क्योंकि मैंने उनसे बड़े मोटे पैसे लिए हैं। अगर मुझे पार करके भी तू जा सके तो ले जा उनको। पर हाँ, एक बात फिर से याद दिला देता हूँ, अभी सप्ताह होने की अवधि में पूरे पाँच मिनट बचे हुए हैं। अगर पाँच मिनटों में तू अपनी मौत को छका सकता है तो छका ले। कड़ाक। आहा, मैं इसके सामने राज नहीं बन सकता और नागराज बनकर लड़ नहीं सकता, फिर क्या करूँ? क्या सोच रहा है नागराज? यही है ना कि मैं तुझे कैसे मौत दूंगा? देख मैंने अपने वाहन को कैसे कैसे खूंखार शस्त्रों से लैंस कर रखा है। यह मेरी तोप है, बोफोर्स तोप की बाप। ओहो, आ बड़ाम। मुझे निशाना, ये मुझे निशाना नहीं बना पा रहा, लेकिन फिर भी मुझे उस तरफ नहीं जाने दे रहा जिधर वैन भारती को लेकर गई है। अब तो वैन काफ़ी दूर निकल गई होगी। जासूस सर्पों से उसका पता लगवाना होगा। फिलहाल सुप्रीम हेड से निपटने के लिए मैं ध्यान लगाना चाहिए। तू मेरे गोले बारूद को व्यर्थ किए दे रहा है नागराज, इसलिए पहले तुझको स्थिर करना, खड़ा करना होगा, फिर निशाना लगाना होगा। याद है किरण, जिसका वार संरक्षकों ने तुझ पर किया था और तेरे शरीर की सारी नसें झंझना गई थी? यह वही किरण है, सीधे स्नायु तंत्र पर असर करती है। लेकिन सिर्फ किरण ही तेरा हिलना रोक नहीं पाएगी। तुझे थोड़ा और स्थिर करना पड़ेगा उसी यांत्रिक सिस्टम की मदद से जिससे मैंने केवल वान को बनाया था। ओह बड़ाम, अब तू अपनी मौत को अपनी तरफ बढ़ता देखेगा नागराज, पर कर कुछ नहीं पाएगा। असहाय था नागराज, मौत कुछ फीट की दूरी पर ही थी। तभी नागराज के दिमाग में कुछ कौंधा और मौत का गोला नागराज के शरीर के आर पार हो गया। यही है क्या? एक सप्ताह पूरा हो गया सुप्रीम हेड, और मेरी नाग शक्तियों पर लगा सम्मोहन का अवरोध हट गया है।
मैं तेरी शक्तियों के लिए भी तैयार हूँ नागराज। मेरा वाहन तोप के साथ साथ ज़रूरत पड़ने पर फाइटर प्लेन भी बन सकता है। वुश। ओहो, इसका यह वार तो सच में बहुत घातक है। मेरी धसक सर्पों की शक्ति के अलावा कोई और शक्ति काम नहीं आ सकती और धसक सर्प भी ज़्यादा ऊंचाई तक वार नहीं कर सकते। फिलहाल तो बचने का एक ही रास्ता है, मुझे ज़मीन के नीचे सुरंगी बंकर बनाकर वहाँ से आक्रमण करना होगा। लेकिन देखा तू कैसे फंसा नागराज, मैंने ज़मीन के नीचे बारूदी सुरंग बिछा रखी है। अब तू इस लायक नहीं बचेगा कि मेरे वारों से बच सके। अब देख अपनी मौत को। इच्छाधारी शक्ति ने बचाया नागराज को। बम और गोले बेहिसाब बरस रहे हैं। इच्छाधारी शक्ति भी ज़्यादा देर तक काम नहीं आएगी। दूसरी सर्व शक्तियाँ भी बेकार हैं। पिछली बार मैंने इसके उन दांतों को तोड़कर इसको हराया था जिनमें इसके यंत्रों के रिमोट कंट्रोल फिट थे, लेकिन अब तो ये इसके वाहन में फिट यंत्रों की तादाद काफ़ी बढ़ गई है। आखिर इतना बड़ा रिमोट या पंख चलाता कैसे होगा? यह क्या? ओहो, यह क्या? तमारा के शरीर से टकराती सुप्रीम हेड का प्लेन रूपी वाहन भी डगमगाने लगा। यानी यानी रिमोट तमारा के पास है। बोल, रिमोट तेरे पास है नहीं, बोल वरना मेरी विश्वंका। नहीं, मैं बताता हूँ। मेरे दिमाग में एक ऐसा यंत्र फिट है जो सुप्रीम हेड के विचार तरंगों को मुझ तक पहुँचाता है और मैं उसी के अनुसार रिमोट द्वारा सुप्रीम हेड को का हुक्म बजाता हूँ। उतारो सुप्रीम हेड को नीचे। अभी लो नागराज। सुप्रीम हेड के नीचे उतरते ही बस सुप्रीम हेड का खेल खत्म हो गया। साथ तेरा भी काम खत्म हुआ तुम्हारा, सो जा फू। अब इससे पहले कि मैं तुमको पुलिस के हवाले करूँ, सुप्रीम हेड मुझे ये बताओ कि भारती को मारने का कॉन्ट्रैक्ट तुमको किसने दिया था? यह तुम मुझसे कभी नहीं जान पाओगे नागराज। जानूंगा, ज़रूर जानूंगा। तू ही मुझको बताएगा सब सच सच। सम्मोहन तरंगे सुप्रीम हेड की आंखों में समाने लगी। सच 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 सच। और सुप्रीम हेड का दिमाग उसके काबू से बाहर हो गया। मैं नहीं जानता कि वह कौन था। उसका चेहरा ढका हुआ था, लेकिन उसके पास पैसा बहुत था, इसलिए उसने मुझे भारती को ठिकाने लगाने के लिए करोड़ों रुपए एडवांस में ही दे दिए थे। मैं बस इतना जानता हूँ कि मुझे कॉन्ट्रैक्ट देने वाला आदमी अफगानी पोशाक में था, मगर हिंदी बहुत अच्छी बोलता था। पहले उसने मुझसे भारती को मारने के लिए कहा था, लेकिन फिर उसने भारती को जिंदा रखने को को कहा था। यानी भारती को आतंकवादी उठाकर ले गए हैं, पर कहाँ? अगर भारती को महानगर से बाहर ले गए होंगे तो मेरे जासूस सर्प इसका पता नहीं लगा पाएंगे। फिर मैं भारती को कैसे ढूंढूंगा? कहाँ होगी भारती इस वक्त? ये सवाल हम सबके दिमाग में घूम रहा है, लेकिन जवाब सिर्फ वक्त के पास है। सही वक्त का इंतजार कीजिए। समाप्त। तो दोस्तों, काल चक्र की ये कॉमिक्स समाप्त होती है। और ये कॉमिक्स कैसी लगी हमें बताइएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर फर्स्ट टाइम आए हैं। तो मिलेंगे नागराज की अगली कॉमिक्स कुंडली में। तो देखते रहिए कॉमिक्स माय लाइफ चैनल।